गुड बॉर्णिंग स्टुडेंट्स बहुत बहुत स्वागत है आप सुभी तो आपके अपने परिवार पीवे आरे स्टुड़ी अच्छी किताबें और अच्छे लोग जल्दी समझ में नहीं आते हैं उन्हें ध्यान से और कुछ समय तक पढ़ना पड़ता है इसलिए अगर जिन्दगी में कभी किसी ऐसे परसन से मुलाकात हो जाए तो पढ़ने की कोसिश करना चलिए स्टार्ट करते हैं कट्टादस की एंसे अर्टी मैथ एकसरसाइज 3.5 और हम आज यह इंग्लिस मीडियम का जो कुश्चन लेके आये हैं यह बिल्कुल हिंदी में बताएंगे परिसान मत होना तो जो इस्टुडेंट हिंदी वाले हैं वो हैरान नहीं होंगे ठीक न चलिए मतलब बताते हैं कुश्चन नंबर है फ़र्ष्ट करा विच आप दे फाल्विंग पेर्स आफ लिए एक क्वेशन है यूनिक सलूशन नो सलूशन इंफिनिटली मेनी सलूशन इन केस देर इजा यूनिक सलूशन फाइंड इप यूजिंग क्रास मल्टिपलिकेशन देखो मैं हिंदी में बता रहा हूं इसका मतलब ये है साथियों कि नीचे दिये गए इन समीकरणों में से किन के आदूतिये हल हैं यानि कि यूनिक सलूशन है और किन के कोई सलूशन नहीं है मतलब किन का कोई भी हल नहीं है और कुछ ऐसे सलूशन भी हैं मतलब एक्वेश इनकेस आफ देरिजा यूनिक सेलूशन अदूतिय मान की स्थिति में इसे बज रगुणन विधी से हल करना है अगर आपकी हिंदी मीडियम की किताब है तो देख लो यहीं सब लिखा होगा हिंदी में लिखा होगा समीकरन सेम तू सेम होंगे टैंसन मतले ना यारो चाहें इं इसको क्या करेंगे सबसे पहले पहले तो मैं सब कुछ बता चुका हूं यह चीज आप पहले पढ़ चुके होगा नहीं नहीं पढ़े हो तो इसको पढ़ लेना a1 b1 upon a2 b2 equal c1 c2 यह सिखे होगे नहीं कि यह कब अदुतिय होंगे और कब यूनिक होंगे है ना a1 b1 a2 b2 और यह c1 c2 कब इनके मान जो है रेखा ऐसा मानतर होंगी कब परतिछे दित करेंगी यह सब मैंने पिछली कलास में पढ़ा दिया नहीं देखा है तो कलाफ नंबर जो है यह नोई है ना साथवी और आठवी देख लेना तो चलिए हम सबसे पहले इनका सब का मान निकालते हैं दो क्यार तुलना करना तो आप सभी सीखी गए हो इसमें अब तुलना करना आपको नहीं सीखाना है है ना तो हम दोनों समीकरण से निकाल लेते हैं चलो ठीक है इसमें A1 कितना आएगा पहले समीकरण से 1 आएगा B1-3 आएगा C1-3 आएगा A2-3 आएगा B2-9 आएगा C2-2 आएगा ठीक ओके नीचे दिख रहा है ना तो ठीक है बहुत अच्छे चलो इदर साइड में हल कर लेते हैं कोई दिक्कत नहीं है ये लोग इतना करने के बाद इधर करना अब मित्रों यहाँ पर निकाल लो A1 अपान A2 और इक्वाल B1 अपान B2 और इक्वाल C1 अपान C2 निकाल लो तो A1 का मान 1 है A2 मतलब 3 है इक्वाल B1 का मान माइनस 3 है और B2 इक्वाल है माइनस का 9 C1 का मान माइनस 3 है और C2 का मान माइनस 2 है इनको हल करोगे देखो A2 लगालो ऐसे तो A1 अपान 3 यह माइनस माइनस प्लस यह कट जायेगा 1 अपान 3 और इक्वाल यह माइनस माइनस तो प्लस हो जायेगा लेकिन यह 3 अपान 2 आएगा अब यहाँ पर एक बात बहुत ही इंप्वार्टेंट है ध्यान देना देखो A1 अपान A2 इक्वाल B1 अपान B2 तो हो रहा है चुकि मान बराबर आ रहे न लेकिन यह C1 अपान C2 के बराबर नहीं है और जब कभी ऐसी इस्तिती आजाए A1 अपान A2 इक्वाल B1 अपान B2 और डज नाट इक्वाल C1 अपान C2 तब क्या होता है तब रिखाएं क्या होती है समानतर होती है क्या होती है समानतर होती है और ऐसी हिस्तिती में वो एक दूसरे को कहीं भी परतिश्य दिद नहीं करेंगी और फिर इस तरह से इसका कोई भी सलूसन नहीं होगा इसको इंगलीज में कैसे लिखोगे मैं वो भी बता दे रहा हूँ आप सभी को लिख लो फटा फट जिनको इंगलीज में लिखना है इंगलीज वाला भी मैं आपको बता दे रहा हूँ नोट कर लो फटा फट जल्दी से इंगलीज में इसको बोलोगे नोट करो therefore the given sets of lines are parallel to each other therefore they will not intersect each other and thus there will not be any solution फार दीजी question देखो इंटर्सेक्ट का मतलब होता है परती 6 दित करना ठीक है solution मतलब जानते हो हल और unique मतलब होता है अदूति ये तो ये हो गया हिंदी इंगलीज चाहिए जिसमें हो पहला question हो गया clear चलिए next पे चलते हैं इसी में का second part देखना क्या कहता है इक question दिया होगा आपकी book में देखो ये पहला question का दूसरा part 2x plus y equal 5 और 3x plus 2y equal 8 दिया है न इसमें भी ऐसे कर लो इसकी जब compare करोगे तो a1 equal 2 हो जाएगा और b1 equal 1 हो जाएगा और c1 equal इधर ले आओगे तो minus का 5 हो जाएगा अगर ये compare नहीं आएगा तो बता देना अगर आपने सातमा और आठमा पार्ट नहीं देखा तो नहीं समझ में आएगा ठीक ना यहां से a2 बराबर निकालोगे तो 3 आएगा b2 बराबर 2 आएगा और c2 equal minus का 8 आएगा तो चलो मान रख देते हैं a1 upon a2 यानि कि 2 इबटा 3 बराबर b1 upon b2 देखो b2 कमान क्या है दो बराबर c1 upon c2 ध्यान देना यहां पर यह कोई भी मान एक दूसरे की किसी के भी बराबर नहीं है जरा गौर से समझ ना और आप सभी condition जानते हो कि जब a1 upon a2 does not equal b1 upon b2 जब यह इस्तिति बनती है तो यह रेखाएं दूसरे को परतिछेदित करती हैं है ना और जब परतिछेदित करती हैं तो क्या होगा तब फिर यूनिक सलूशन होगा सिंपल सी बात है तो लिख लो इसको इंगलीस में कैसे लिखेंगी मैं बोल दे रहा हूं इंगलीस में लिख लो लिखिए इतना आगे ना यहां पर लिखो इतना लिखने के बार निचे लिखो therefore they will intersect each other at a unique point and thus there will be a unique solution for this equation अब चलिए multiplication method कहा था ना बज्र गुड़न बिधी लगाते हैं इतना कर लो जल्दी से चलिए अब हम बज्र गुड़न बिधी से हल करेंगे क्या करेंगे बज्र गुड़न बिधी से जीसे इंगलीस में लिखेंगे बाई क्रास मल्टिफिलिकेशन मेथेड ध्यान देना टाइम की कमी के कारण मैंने इसको पहले से लगा दिया है आपको एक एक बात समझा दे रहा हूं देखो अभी अभी हम लोगोंने समिकरण की त सब कमान निकाला था आपने देखा था पीछे ना देखा था अकर नोट की हो कापी में तो देख लो नहीं नोट किये था तो वीडियो को पीछे करके उसको पहले नोट कर लो तब समझ में आये का वरना नहीं आएगा तो ध्यान देना यह फर्मूला होता है बज्र गुणन सब्सक्राइब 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 फिर A1 कमान 2 और B2 कमान भी 2 था माइनस का माइनस A2 कमान 3 और B1 कमान 1 यह सारे मान हो गए आठ का एक में गुड़ा किया माइनस में था इसलिए माइनस 8 आया यह देखो बीच में माइनस है 2 का 5 में हुआ तो माइनस 10 हुआ और माइनस 10 और यह बीच का 10 ये plus हो गया इस तरह इसमें आया तो 5 तीहां ही ये 15 हो गया माइनस का छिनलत इफ लिए माइनस में आया देखो 8, 12, 16 माइनस में आयगा लेकिन यहाँ पहले माइनस है इसलिए ये plus हो गया यह दो दूना चार और तीन एकम तीन यह हो गई पूरी कहानी यह बराबर इतना आया न मतलब 1 एकस अपान टू एककल वाइपान वन इकल वन अपान वन यानि एक बार आप इसको एक के बराबर कर दो एक बार उसको कर दो तो यार इधर कर लो साइट में इसमें क्या जाता है किसका तो x upon 2 बराबर 1 upon 1 एक पार कर लो तो यहां से x बराबर 2 आ जाएगा और y upon 1 equal 1 upon 1 कर लोगे तो यहां से y equal 1 आ जाएगा यह हो गए answer x और y के है ना नोट कर लो फट से तो साथियों इस तरह से आपका यह पूरा हो चुका है question number यह भी complete हो चुका है अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हो इस screenshot ले लीजी आप इसका जिससे कि आपको समझ में आ जाए ठीक ना तो यह जो मैंने घेर दिये यह answer नहीं था यह भी याद रखना यह तो मैं आपको समझने के लिए घेर दिया कि हम लोग मुख्य मुख्य बाते पा गये यहीं पर ठीक ना यह answer नहीं इसको मत घेर ना यह उत्तर नहीं है यह तो मैंने ऐसे घेर दिये मुख्य बना दिया इसको बाकी इसका आंसर हुआ आया जो एक्सवाई का यहां जाके ठीट ना क्लियर नोट कर लो और हाँ कांपी जरूर बनाईए नोट्स बनाऊगे तो अच्छा रहेगा एक्जाम बहुत नजदीग है ना 2020 वाला तो इसका नोट्स बनाईए और समझी अच्छे से बहुत ज़्यादा परिसान मत हो यह टैंसन मत लीजिए एकदम फिरी माइंड पढ़ाई करिए जब मन होता भी पढ़िए जबरजस्ती मत पढ़िए तेरे स्टुडेंट्स यह कलास यह पर खताम हो जुकी है अगर आपको इस कलास के बारे में कुछ भी सुझाओ है या कुछ भी सिकायत है तो आप हमें संपर्ख कर सकते हैं अगर आपका 2020 में एकजाम है फरवरी में तो आप मात्र 20 दिन वाला क्राइस कोर्स जोईन कर सकते हैं 20 दिन वाला क्रैस कोर्स आपका 18 तारीक से सुरू हो रहा है आवस से जोइन करें सारे इंपॉर्टेंट कोईश्चन आपको मैथ के उसमें करवा दिये जाएंगे और यह आपका क्रैस कोर्स जो है मात्र 299 में उपलब्ध है सिर्फ 299 रुपए में इसे आप किसी भी तरह से प पिल्कुल अपने दोस्तों में सेयर करें हर किसी को दिखाएं जिससे कि उसे भी आने लगे